जय हिंद, वेलकम, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने चैनल The Tutors Academy पर। एंड वंस अगेन हम आपके पास एक ऐसी इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं जिसका आप सब लोगों को बड़ा इंतजार रहता है। मैम NDA 1 2022 का पेपर अच्छा चला गया, बढ़िया चला गया। मैम मेरा थोड़ा सा दिक्कत हो गया मैथ्स में, मैम मेरा थोड़ा सा दिक्कत गैट में हो गया, लेकिन मेरा टोटल स्कोर इतना आ रहा है, क्या मेरा क्वालिफाई हो जाएगा मैम? मैम मेरी सेक्शनल तो क्वालिफाई हो रही है, क्या फाइनली दोनों मिलाकर कट ऑफ में मैं आ जाऊंगा? सो, इस तरह के बहुत सारे बच्चों के कॉल्स हैं एंड इन्हीं के लिए हम लोग वीडियो लेकर आए हैं। NDA 1 2022 का कट ऑफ कितना जाएगा? सो, सबसे पहले मैं अपने पोर्शन की बात करती हूँ। मेरा पोर्शन है मैथ्स, और मैथ्स में अगर हम बात करें सो मैथ्स के लिए अगर सेक्शनल कट ऑफ की बात की जा रही है, लिख देते हैं यहाँ पर, सो सेक्शनल कट ऑफ की हो जाएगी आपकी 25%। अब 25% ऑफ 300 मार्क्स आप लगाएंगे तो it is 75 marks. And 75 marks के लिए कितने क्वेश्चन आपको करेक्ट करने होंगे? 30 क्वेश्चंस आपको करेक्ट करने होंगे। सो, जितने भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके 30 क्वेश्चंस करेक्ट हैं विदाउट एनी नेगेटिव, या नेगेटिव लगा लोगों के 30 बैठ रहा है, तो पेपर तो अब अच्छे आपका सेक्शनल कट ऑफ क्वालिफाई हो जानी है। लेकिन केवल इतने से ही बात नहीं बननी ना, आना तो फाइनल में भी है। फाइनल कट ऑफ दोनों के मिक्स्ड होके जाएगी। अब दोनों के मिक्स के लिए या तो जिन बच्चों का गैट स्ट्रांग है उन्होंने गैट में स्कोर करा होगा, या जिनका गैट वीक है तो वो यहाँ मैथ्स में स्कोर कर रहे होंगे। सो पेपर का लेवल देखते हुए जो मेरी प्रेडिक्शन है, एक एवरेज स्टूडेंट कितना क्वेश्चन उसमें कर सकता था, वो 55 से 65 क्वेश्चंस के बीच में एक एवरेज स्टूडेंट अटेम्प्ट कर सकता था। क्योंकि पेपर को हम ये नहीं कहेंगे बहुत इजी आया था, और ना हम ये कह रहे बहुत टफ आया था। पेपर इजी, कंसेप्चुअल, लेंदी था। जिस बच्चे ने कंसेप्ट के साथ पढ़े होंगे उसको पता होगा कि हाँ उसे पेपर में क्या क्या मिला। और चाहे तो आप देख लीजिए, मैंने ऑनलाइन फुली एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेन करा है पेपर आपका एक एक क्वेश्चन को। सो क्वेश्चन में कैसे घुमाया था, स्टेटमेंट दो दे दिए, तीन दे दिए, एक स्टेटमेंट पता था तो दूसरा नहीं पता, दो पता है तो तीसरा नहीं पता, यहाँ पे बच्चे मार खा जाते हैं। तो यस, एक एवरेज स्टूडेंट 55 से पैंसठ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकता था। यानी मार्क्स के लिए अगर बात की जाए तो मार्क्स वो 140 से 160 के बीच में एक एवरेज स्टूडेंट मैथ्स में अटेम्प्ट कर सकता है। अब बात आ जाती है, मेरे को अभी तक जो पता चला है मेरा स्टूडेंट जिसके सबसे हाईएस्ट स्कोर अभी तक गया है ऑल नेगेटिव लगाकर, ऑल नेगेटिव लगाकर। सो उसने 84 क्वेश्चंस अभी तक करेक्ट करे हैं ऑल नेगेटिव के साथ, राइट। तो ये मेरी तरफ से मैथ्स का है रिव्यू। फाइनली अब बात आती है गैट के लिए। सो गैट के बारे में आपको वही बताएंगे जो उसमें एक्सपर्टीज रखते हैं। मयंक सर को मैं यहाँ बुलाना चाहूंगी गैट के लिए, एंड फिर दोनों हम लोग मिलकर कैलकुलेट करेंगे फाइनली कट ऑफ कितना जाएगा एंड आप अब सेफ हैं या उसके आगे क्या डिसीजन आपको लेना है, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, उस पर बात की जाएगी। So over to Mayank sir.
जय हिंद टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं? पेपर कैसा रहा? हंड्रेड एम एल का मजा आया? हाँ जी, देखिए जितना बच्चों से बात हुई है उसके अकॉर्डिंग सेफ बच्चे गए हैं, आराम से बच्चे कर पाए हैं चीजों को। एंड इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, अगर मैं यहीं पर इसको थोड़ा सा छोटा कर लूं तो मेरा तो यहीं पर कंप्लीट लिख दिया जाएगा। मैं पेन बदल लेता हूं बस, ठीक है। चलिए, अगर मैं इसी में आ जाता हूं तो जीएटी वाला जो पार्ट है उसमें कॉमनली बच्चों का जो आया है वो एक कि आप इंग्लिश को अगर देख रहे हैं तो इंग्लिश के अंदर बच्चा कॉमनली जो मैं हमेशा रेंज देता हूं 25 से 30 कंफर्टेबली कर पाया। जो बच्चा दे पाया है वो यही कि वो 25 से 30 कंफर्टेबली कर पाया है। इसके अलावा जब मैं बात करता हूं साइंस के लिए तो यस, बच्चे ने कहा है साइंस इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का था सर, बेसिक वही था जो हम एनसीईआरटीज में करते हैं, बेसिक वही था जिसको हम अच्छे से चीजों को पढ़ के आए थे और वही बेसिक्स हमने अप्लाई किया, जिसमें फिजिक्स, फिजिक्स केमिस्ट्री जो कि आपका इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ बेस था। हाँ, बायोलॉजी में कुछ बच्चों ने बताया कि सर इसमें tenth, eleventh and twelfth mix up हो सकता है, लेकिन जो मेजॉरिटी था वो इलेवेंथ ट्वेल्थ से फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, और इजीली एक बच्चा यहां पर भी थर्टी टू थर्टी फाइव स्कोर कर पाया। ठीक है, रहती है बात जनरल स्टडीज की। बाईस क्वेश्चन आए थे ज्योग्राफी से। आप सुबह में होने वाली टी ट्वेंटी या यूनिफॉर्म जिन्होंने भी मेरी की है, चाहे यहां यूट्यूब पर या स्पेशल क्लासेस में अनअकैडमी पर, ये बीस क्वेश्चंस बच्चों ने बताया डिट्टो सर वहां से थे। सिर्फ दो क्वेश्चन ऐसे थे जिनको आपने बताया तो था क्वेश्चंस के बीच में, बट वो डायरेक्ट नहीं कराए थे। तो ये एक्सेप्ट करूंगा कि यस, बाईस में से बीस क्वेश्चन पढ़ाए हुए आए थे और वो मोर देन इनफ थे। तो टोटल जीएस में भी बच्चा थर्टी प्लस कर पाया। अब अगर मैं इसको पूरे को कैलकुलेट कर लूं तो साठ पीस पिचासी, अस्सी से पिचासी मेरी साइड से जीएटी का एक सेफ स्कोर रहा और मल्टी मल्टीप्लाई बाय फोर जब बच्चों ने इसे कर रहे हैं तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि मल्टीप्लाई बाय फोर करने का मतलब कितना हो गया भाई। यहां पर दो जीरो आठ बत्तीस तैंतीस चौंतीस, तीन सौ चालीस मार्क्स। तो भाई आपके पास ओवरऑल जो सेफ स्कोर है वो ये है कि आराम से बच्चा 300 प्लस जीएस में जा सकता था, पेपर उतना भी टफ नहीं आया। हाई और हाईएस्ट कितना गया है तो मेरे यहां का ही एक लड़का है, पढ़ता था आप ही की तरह ऑनलाइन में, उसने जो स्कोर निकाला है जर्नल स्टडीज में माइंड ब्लोइंग है, 440 उसने मुझे कैलकुलेट करके बताया है विद नेगेटिव। मैथ्स भी उसका अच्छा जा रहा है तो वो 600 ग्रोस के आसपास पहुंच रहा है, जो कि Chitra Mam से पढ़ा था यूट्यूब पर मैथ्स, मुझे उसने अनअकैडमी पर फॉलो किया था एंड सुमित सर के साथ पढ़ा है। तो बेसिक मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि आपके लिए भी कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, आप भी कर सकते थे, आपने किया भी है, और जिनका इस बार नहीं हो पाया है वो पक्का अगली बार करेंगे। इस कमिटमेंट के साथ मेहनत करो। और अपने आप सारे लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट में स्कोर जरूर लिखेंगे। ओवर टू मैम। जी मैम।
सो फाइनली अगर हम दोनों पेपर्स को मिलाकर कंक्लूड करते हैं, सो हमारे अकॉर्डिंग जो इन दोनों पेपर्स का सेक्शनल तो 25% है ही है, सेक्शनल के अलावा जो फाइनली कंबाइंड कट ऑफ जाएगा, मैं यहाँ पर इसे लिखूंगी 340, 340 के अप्रॉक्सीमेटली जाएगा। इसमें आप प्लस माइनस टेन कर लीजिएगा, वो इतना नहीं है, हो सकता है क्योंकि हम भी एक गेसिंग ही लगा रहे हैं प्रीवियस ईयर्स को देखते हुए, पेपर पैटर्न को देखते हुए, बट मेरी एक्सपर्टीज या मेरा जितना भी ऑब्जर्वेशन अनुभव कहता है 340 के आसपास आपकी कट ऑफ जाएगी। जितने भी लोग इसको क्वालिफाई कर रहे हैं, अब क्या करेंगे, सारे के सारे लग जाओ एसएसबी की तैयारी में, और जिनका इससे कम आ रहा है डोंट लूज होप, अगली बार और अच्छा करेंगे, जम के करेंगे, दब के करेंगे।
बिल्कुल, और छोड़ना नहीं है, फोड़ना है, बिल्कुल फोड़ना है।
फोड़ना है, वो पुष्पा झुकेगा नहीं, फोड़ेगा।
आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।